Hello guys and welcome back to YouTube channel of TEAMS4WIN। और आज हम प्रीव्यू करने वाले हैं श्रीलंका वर्सेस इंडिया का थर्ड ओडीआई मैच, जो कि यहाँ पर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में खेला जाने वाला है। क्या कुछ दोनों टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स एंड लाइनअप्स रहने वाले, आज हम उस बारे में डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में, साथ ही साथ इन डेप्थ एनालिसिस करने वाले हैं। और अब भी इंडिया ने यहाँ पर ये सीरीज़ को अपने नाम कर दिया है। फिलहाल का जो स्कोर है वो है 2-0। सो इंडियन टीम में अच्छे खासे चेंजेस हो सकते हैं और वो चेंजेस क्या होने वाले हैं उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चेंजेस होने की क्यों चांसेस है। चेंजेस होने के चांसेस इसीलिए क्योंकि हेड कोच जो राहुल द्रविड़ है उन्होंने एक महीने पहले बताया था, जब वो हेड कोच के लिए सिलेक्ट हुए थे से, टीम बी के लिए, तो उन्होंने बोला था कि पहली बात तो मेरे साथ जितने भी प्लेयर्स आएंगे मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम प्लेयर्स को हर एक मैच, मतलब कम से कम एक मैच तो खेलने का मौका दूंगा ही दूंगा। तो अभी तो इनकी जो मेन 11 थी वो उतरी थी फर्स्ट दो ओडीआई मैचेस में और वहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दिया और अपने नाम कर दिए सीरीज़। तो अभी क्योंकि यहाँ पर इंडिया की टीम ने यहाँ पर सीरीज़ अपने नाम कर दी है 2-0 से, सो अब थर्ड मैच खेला जाने वाला है और ये आखिरी मैच है सीरीज़ का। सो बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ है कि यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ या तो फिर देवदत्त पडिक्कल को ओपन करने का मौका मिलेगा और else Devdutt Padikkal one down पे आते हुए हमें नजर आएंगे। सो ये कुछ भी हो सकता है। एंड संजू सैमसन जिनको अभी तक मौका नहीं मिला है, बहुत नाम इनका भी चर्चे में है यहाँ पर सोशल मीडिया पे, सो उसके चलते भी उन्हें चांस मिल सकता है। अब किसके बदले चांस मिलेगा, क्या कुछ चेंजेस रहने वाले उन सब के बारे में हम डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में, तो एंड तक ज़रूर देखिए। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है और आपके लिए भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार वीडियो रहने वाला है। मैच डिटेल्स के बारे में बात करें तो श्रीलंका वर्सेस इंडिया का थर्ड ओडीआई मैच है। वेन्यू के बारे में बात करें तो प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में होने वाला है। डेट एंड टाइम के बारे में बात करें तो डेट है ट्वेंटी थर्ड जुलाई दोपहर साढ़े तीन बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम से स्टार्ट होने वाला है। वेन्यू वेदर के बारे में, सॉरी लाइव के बारे में बात करें, लाइव टेलीकास्ट के बारे में, तो सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पे ही होने वाला है इसका लाइव टेलीकास्ट और सोनी लिव पर। Then friends आगे अगर हम बात करें यहाँ पर प्लेइंग 11 इंडिया की, सो शिखर धवन, पृथ्वी शॉ, शिखर धवन तो ओपन करने ही वाले हैं, पृथ्वी शॉ या तो ऋतुराज गायकवाड़, इन दोनों में से कोई एक हमें खेलते हुए नजर आएगा। अब फ्रेंड्स इन दोनों में से कोई एक खेलेगा या तो फिर यहाँ पर हमें देवदत्त पडिक्कल भी ऊपर खेलते हुए नजर आ सकता है इन प्लेस ऑफ पृथ्वी शॉ या तो फिर ऋतुराज गायकवाड़। सो या तो फिर देवदत्त पडिक्कल या तो फिर गायकवाड़ ओपन करते हुए नजर आएगा, और एल्स अगर दोनों खेलते हैं तो गायकवाड़ ओपन करते हुए नजर आएगा और देवदत्त पडिक्कल वन डाउन पे जाते हुए हमें नजर आएगी। Then हो सकता है पॉसिबिलिटी चेंज कि संजू सैमसंग ऊपर आ जाए यहाँ पर मनीष पांडे के बदले में, एंड ईशान किशन को बाहर भेज दिया जाए और uh, उनके बदले तो मैंने आपको बताया ये दोनों आ सकते हैं और मनीष पांडे की जगह संजू सैमसंग आ सकते हैं। सो ये भी कुछ एक चेंजेस होने के फुल चांसेस मुझे नज़र आ रहे हैं। सो कम से कम इंडिया कल के मैच में 2 से 3 चेंजेस या 4 चेंजेस ज़रूर करेगा। कौन से चेंजेस हो गए उनके बारे में मैंने बता दिया है। सो ये कुछ चेंजेस मुझे मेन मोस्ट प्रोबेबली नज़र आ रहे हैं। सूर्य कुमार यादव कंसिस्टेंट है, इन्हें कोई नहीं हिलाएगा मुझे लगता है। हार्दिक एंड कृणाल को भी कंटिन्यूसली गेम्स खेला जाएगा। भुवी जिनका अभी अभी रिदम पकड़ा है, इन्हें भी चांस देंगे। दीपक चहर लास्ट मैच के हीरो थे, यूजी चहल भी हीरो थे लास्ट मैच के, और कुलदीप यादव को वापस बैक किया जाएगा क्योंकि इन्होंने लास्ट के कुछ दो डेढ़ साल से कुछ ज़्यादा मैचेस खेले ही नहीं थे। तो राहुल द्रविड़ ने ही बताया था इंटरव्यू में कि वो ज़रूर कुलदीप को यहाँ पर बैक करेंगे और उनका आत्मविश्वास यहाँ पर लेके आएंगे वापस वापस। फ्रेंड्स, आगे अगर मैं बात करूँ श्रीलंकन प्लेइंग इलेवन के बारे में तो ज़्यादा कुछ चेंजेस नज़र नहीं आ रहे हैं। ए फर्नांडो ओपन करते हुए नजर आएंगे, मिनोद बनुका बनुका राजापक्ष, डी सिल्वा, अलासंका, दसुन शनाका, डब्ल्यू हसरंगा, इसुरु उडानो का वापस कल मौका मिल सकता है, शमिका करुणारत्ने, दुष्मंतो चमीरा और संडकन, ये कुछ इनकी प्रोबेबल इलेवन रह सकती है। एंड इसके अंदर ज़्यादा कोई चेंजेस मुझे नज़र नहीं आ रहे, सिर्फ इसुरु उडाना की वापसी हो सकती है यहाँ पर लक्षण की जगह। सो आगे हम आगे अगर हम बात करें तो वेन्यू और पिच के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। बैटिंग एवरेज के बारे में बात करें श्रीलंका में, सो अगर श्रीलंका की तो 248 का है और बॉलिंग एवरेज के बारे में बात करें तो 5.57 का है। इंडिया की बैटिंग एवरेज के बारे में बात करें तो 276 का है और बॉलिंग एवरेज के बारे में बात करें तो 5.43 का है। वेन्यू स्टेटिस्टिक्स के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं ओडीआई की स्टेटिस्टिक्स के बारे में अगर हम बात करें तो 123 मैचेस खेले अभी तक इस वेन्यू पे ओडीआई के मैचेस, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट है 71 जीते हैं, बैटिंग सेकंड है 52 जीते हैं, टाई एक भी नहीं हुआ है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर के बारे में बात करें तो 241 का है और हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर इंडिया का ही है जो 375 का। अब ये वो वाली इंडिया नहीं है, ये टीम बी वाली इंडिया है, सो आप कंफ्यूज मत होइएगा। लोएस्ट के बारे में बात करें तो नीदरलैंड्स का है, 86 पे ऑल आउट हो चुकी थी यहाँ पर। आप जैसे कि देख सकते हो स्कोरिंग पैटर्न के बारे में हम बात करें तो बिलो 221 बार बना है, स्कोर बिटवीन 200 टू 249 50 बार बना है, स्कोर बिटवीन 250 टू 229 32 बार बना है और अबव स्कोर 320 बार बना है। सो आप देख सकते हैं एक डिसेंट मैदान हमें नज़र आता है रन्स के हिसाब से भी 250 प्लस या 260 प्लस हम ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। सो एक अच्छा मैच देखने को हमें कल मिल सकता है। अब बात करेंगे इन दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस के बारे में स्टेडियम में। सो अगर हेड टू हेड के बारे में बात करें तो अभी तक 31 मैचेस खेले इस मैदान पर, जहाँ पर श्रीलंका ने 15 जीते, इंडिया ने 16 जीते हैं। टोटल मैचेस प्लेड के बारे में बात करें तो श्रीलंका ने 106 मैचेस खेले जिसमें से 69 जीती है। इंडिया ने 41 मैचेस इस मैदान पर खेले जिसमें से 23 मैचेस जीती है। सो इस पर से हमें हमें नज़र आता है कि इंडिया का जो रेशियो ज़्यादा अच्छा नज़र आ रहा है फ़िलहाल, लेकिन कुछ भी हो सकता है, it's a game of cricket. Then अगर हम बात करें इंडियन प्लेइंग इलेवन के बारे में तो शिखर धवन तो कप्तान ही रहने वाले हैं, यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं रहने वाला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट मैच में भी अच्छा खेल रहे थे और फर्स्ट मैच में तो धमाकेदार पारी यहाँ पर 86 रन की खेली ही थी। 143 मैचेस के लिए ओवरऑल 6000 प्लस रन है, कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस है आप देख सकते हो, सिक्स के प्लस रन है, इंपॉर्टेंट बंदा है बहुत ज़्यादा। हाई स्कोर के बारे में बात करें तो 143 का अभी तक ओडीआई में।
फोर्टी सिक्स का एवरेज है, नाइन्टी फोर का स्ट्राइक रेट है, थर्टी थ्री टाइम्स फिफ्टी जड़े हैं और सेवन सेंचुरीज जड़ चुके हैं। सो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो सत्रह मैचेस में one zero six nine run है, वन थर्टी टू का हाई स्कोर है, सत्तर का एवरेज है, नाइन्टी नाइन का स्ट्राइक रेट है। फर्स्ट इनिंग में इन्होंने जब जब इस मैदान पर खेले हैं तो फर्स्ट इनिंग में इनका सात मैचेस में वन ट्वेंटी फाइव का हाई स्कोर है, फोर वन नाइन रन है, सिक्सटी का एवरेज है। सेकेंड इनिंग के बारे में बात करें तो वन थर्टी टू का हाई स्कोर है, सिक्स फिफ्टी रन बनाए, एटी वन का एवरेज है। तो जब सेकंड में बैटिंग करते सेकंड इनिंग में तो इनका एवरेज बहुत ज़्यादा तगड़ा बोलता है फ्रेंड्स। सो ज़बरदस्त प्लेयर है। वेन्यू के बारे में बात करें तो दो मैच में नब्बे रन अभी तक जड़ चुके हैं। पृथ्वी शॉ के बारे में बात करूँ तो ओवरऑल इसने यहाँ पर चार मैचेस खेले ओडीआई के, जिसमें से 127 रन स्कोर किए हैं, फोर्टी थ्री का हाई स्कोर है, अट्ठाईस का एवरेज है, 103 का स्ट्राइक रेट है। फर्स्ट मैच में बहुत ज़्यादा जोरदार परफॉर्मेंस दे रहे थे, सेकंड मैच में थोड़े से फीके मैंने ज़रूर नज़र आया है, लेकिन हो सकता है थर्ड मैच में बैकफायर ज़रूर कर दे। अकेला बंदा अपने दम पर जिताने की काबिलियत रखता है। अब बात करते हैं देवदत्त पडिक्कल के बारे में, जिनका मुझे लगता है कि इस मैच में चयन हो सकता है। तो फर्स्ट क्लास क्रिकेट, ये जो इनकी डिटेल है फ्रेंड्स, ये डोमेस्टिक क्रिकेट के रिलेटेड है। सो बीस मैचेस के लिए अभी तक ओडीआई में जैसे देखा जाए डोमेस्टिक में तो one four six six run है, एट्टी सिक्स का एवरेज है। आप औसत देखोगे फ्रेंड्स एट्टी सिक्स का बहुत जोरदार है, कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस देता है। आरसीबी के लिए भी हम लोगों ने देखा है इसको, 86.8 का स्ट्राइक रेट है। So is an important and must pick player. अगर आप इंडिया की टीम में खेलता है बंदा प्लस ओपन करता है तो ज़रूर ले लीजिएगा। और जीएल में तो कैप्टन वाइस कैप्टन आपको 102 टीम में ज़रूर बनाना चाहिए इस बंदे को। बात करें ऋतुराज गायकवाड़, पुणे का बंदा है ये, इंपॉर्टेंट हो सकता है। आईपीएल में तो जोरदार परफॉर्मेंस देता ही है, बस प्लस एमएस के अंदर खेलता है। सो थोड़ा सा वहाँ से भी इसे इन्फॉर्मेशन वगैरह कुछ आती रहेगी, गाइडेंस वगैरह इन आईपीएल। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। ओवरऑल 59 मैचेस के लिए डोमेस्टिक करियर का इसका स्टार्ट है six two eight one run है, फोर्टी सेवन का एवरेज है और नाइन्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। तो आप देख सकते हो इसका भी फोर्टी सेवन का एवरेज आ रहा है डोमेस्टिक क्रिकेट में। इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये भी, इसे भी आपको ज़रूर आपके टीम में लेके चलना चाहिए। अब बात करते हैं ईशान किशन, पता नहीं कल खेलेंगे नहीं खेलेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। फर्स्ट मैच में फिफ्टी नाइन रन जड़ दिए थे, सेकंड मैच में ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए थे, आ, शायद आ, दस या बारह रन ही कुछ ऐसे बनाए थे। मनीष पांडे इंपॉर्टेंट है, लास्ट मैच बहुत ज़बरदस्त ले में नजर आए थे, लेकिन सूर्य कुमार यादव के चलते ये रन आउट हो चुके थे। बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म में थे एंड बहुत लोग निराश भी हुए थे क्योंकि ये उनकी टीम में थे और हम भी उनमें से कोई एक थे। सो फोर्टी मैचेस इन्होंने खेले, सेवन थर्टी फाइव रन है, सेवेंटी नाइन का हाई स्कोर है, फोर्टी फोर का एवरेज है, तीन पचास चढ़ चुके हैं। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो आठ मैचेस में टू फिफ्टी फोर रन है, फिफ्टी वन का हाई स्कोर है, एक सौ तेरह का एवरेज है, वन थर्टी फाइव का स्ट्राइक रेट है। फर्स्ट इनिंग के बारे में बात करें तो चार मैचेस में एक सौ एक रन बनाए हैं, थर्टी सेवन का हाई स्कोर, एक सौ चालीस का स्ट्राइक रेट है, सेकेंड इनिंग के बारे में बात करें तो चार मैचेस में 153 का रन है, 51 का स्कोर है, 130 का स्ट्राइक रेट है। वेन्यू चार मैचेस में 183 रन, 51 का स्कोर, 126 का स्ट्राइक रेट है। अब अगर इनके बारे में बात करूँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा प्लेयर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है कल के मैच में भी। एंड अच्छा परफॉर्मेंस फ़िलहाल उतना बड़ा दे नहीं पाए। लास्ट मैच में हम लोग ने उम्मीद की थी कि इन्हें बड़ा परफॉर्मेंस देंगे, लेकिन रन आउट हो चुके थे। तो ये मैच में आ सकता है ज़रूर। जीएल में आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, एक टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो आप। दुश्मन तो चमीरा ने इनको एक बार डिसमिस किया पाँच से छः हेड टू हेड एनकाउंटर्स में। Surya Yadav sky one of the most reliable and consistent batsman all over cricket in India. Domestic circuit में बात करें तो 99 मैचेस खेले हैं, ऑलमोस्ट 4000 के करीब है, 3829 रन है, 134 का हाई स्कोर है और 38 का इनका एवरेज है। ये जो एवरेज है लिस्ट है और डोमेस्टिक करियर है फ्रेंड्स, सो उसके ऊपर से हमें इंटरनेशनल पे जज तो नहीं करना चाहिए, लेकिन एक आइडिया आ जाता है कि बंदा कैसा खेलता है। सो इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा संजू सैमसंग। अब अगर इसको कल चांस मिलता है तो डिफरेंशियल पिक हो सकता है। विकेट कीपिंग सेक्शन से भी हमें पॉइंट निकाल के दे सकता है, दो से तीन कैच पकड़ ले, अठारह सोलह से चौबीस पॉइंट तो अभी हो जा हो जाते हैं। ओवरऑल 95 मैचेस के लिए डोमेस्टिक सर्किट में and two four four five run score किए, दो सौ बारह का हाई स्कोर है, थर्टी वन का एवरेज है। सो देख सकते हो आप, ज़्यादा एक्सपीरियंस भी और इम्पोर्टेंट भी है। हार्दिक पांड्या के बारे में बात करूँ तो सिक्सटी मैचेस में one two six seven run है, नाइन्टी टू का हाई स्कोर है, थर्टी फोर का एवरेज है, एक सौ अठारह का स्ट्राइक रेट है, फिफ्टी फाइव विकेट चटका है। बॉलिंग कर रहे हैं, लास्ट मैच में भी अच्छी खासी बॉलिंग की, फर्स्ट मैच में एक से दो विकेट इन्होंने ज़रूर चटकाए थे, शायद एक विकेट एक ही विकेट था, लेकिन आ चुके ले में। प्लस बैटिंग भी अच्छी करेगी, फिलहाल लह नहीं पकड़ी है बैटिंग में, लेकिन एक बार पकड़ ले तो इंपॉर्टेंट प्लेयर वहाँ भी हो सकता है। नौ मैचेस में फिफ्टी थ्री रन है, फिफ्टी और नाइन विकेट है, फाइव पॉइंट फाइव की इकोनॉमी रेट है। हेड टू हेड में वेन्यू में एक मैच में उन्नीस रन और दो विकेट है, इंपॉर्टेंट है। अब धनंजय ने इनको एक बार डिसमिस किया, ये फर्नांडो ने एक बार डिसमिस किया है। कुणाल पांड्या तीन मैचेस में नाइन्टी फाइव रन, फिफ्टी एट का स्कोर। भुवनेश्वर कुमार के बारे में बात करें तो ओवरऑल एक सौ सत्रह मैचेस के लिए वन थर्टी एट विकेट्स है, five for forty two best figure है, पाँच की इकोनॉमी रेट है। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो तेरह मैचेस में सत्रह विकेट्स है, फाइव पॉइंट फोर टू का बेस्ट फिगर है, फोर पॉइंट फाइव का इकोनॉमी रेट है। फर्स्ट इनिंग के बारे में बात करें तो सात मैचेस में दस विकेट है एंड सेकेंड इनिंग के बारे में बात करें तो छः मैचेस में सात विकेट है। वेन्यू के बारे में बात करें तो दो मैचेस में पाँच विकेट है और फोर पॉइंट फोर की इकोनॉमी रेट है। सो आप देख सकते हैं most important player from Indian side, क्योंकि अनुभव भी बहुत ज़्यादा है, प्लस श्रीलंका में क्रिकेट भी अच्छा खासा खेले है, सो इंपॉर्टेंट है और इसे ज़रूर लेना चाहिए। दीपक चहर लास्ट मैच के हीरो जिन्होंने बैटिंग से भी अच्छे रन बना दिए थे, तीन मैच में दो विकेट है।
अब बात करते हैं कुलचा के बारे में। तो अगर कुलचा के बारे में बात करें तो यूजी चहल फिफ्टी फोर मैचेस के लिए ओवरऑल नाइन्टी टू विकेट्स है। देख सकते हो विकेट्स ही बोलते हैं ज़बरदस्त। सात मैचेस में ग्यारह विकेट है हेड टू हेड में। फर्स्ट इनिंग में जब जब बॉलिंग की छः मैचेस में आठ विकेट है, सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते तो एक मैच में तीन विकेट है। वेन्यू में एक मैच में एक विकेट है। कुलदीप के बारे में बात करें सो यहाँ पर आप देख सकते हो ओवरऑल सिक्सटी थ्री मैचेस के लिए एक सौ पाँच विकेट्स है। सिक्स फोर ट्वेंटी फाइव का बेस्ट फिगर है। हेड टू हेड में पाँच मैचेस में सात विकेट है, वेन्यू में दो मैचेस में तीन विकेट है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ज़रूर हो सकता है। और लास्ट मैच में विकेट लेस गया, लेकिन फर्स्ट मैच से दो से तीन विकेट इसने भी चटकाए थे, मोस्टली दो चटकाए थे। So is an important player. अब बात करते हैं श्रीलंकन प्लेइंग इलेवन और उनके स्टार्ट्स के बारे में, लेकिन उससे पहले बता दूं अखिला धनंजय को क्यों नहीं ला लेते, मेरे को वही समझ में नहीं आता। जब इनकी टीम इतना ही स्ट्रगल कर रही है तो इनका जो मेन बॉलर है, स्पिनर है, उसे क्यों नहीं लाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जोरदार प्लेयर है वो। अविष्का फर्नांडो बीस मैचेस में सिक्स सिक्सटी नाइन रन है, जो कि ओपन करते हुए मैं नजर आएंगे। वन ट्वेंटी सेवन का हाई स्कोर है, थर्टी फोर का एवरेज है। अब इसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट दोनों ही मैचेस में बहुत ज़्यादा अच्छे कंसिस्टेंटली रन बना रहा था, लगभग फोर्टी प्लस दोनों मैचेस में स्कोर किया इसने, और लास्ट मैच में तो फिफ्टी भी स्कोर किया था और वहाँ पर आउट हो चुका था। सो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अपने होम ग्राउंड पे अच्छा खेलता है, इसे लेकर चलना चाहिए। निशांका को मौका मिल सकता है, लेकिन अच्छा प्लेयर नहीं है बिल्कुल भी। नौ मैचेस में एटी सिक्स हंड्रेड, खाली चौबीस का स्कोर, नाइन पॉइंट फाइव का एवरेज है। बनुका के बारे में बात करें तो एक मैच में थर्टी सिक्स रन है, नाइन्टी टू का स्ट्राइक रेट है। बनुका राजा पक्षा के बारे में बात करें सो ओवरऑल एक सौ तेरह मैचेस के लिए two seven five two run है, एक सौ सात का हाई स्कोर है, ट्वेंटी नाइन का एवरेज है। अब ये जो इनका आ, मैंने स्टार्ट्स निकाले डोमेस्टिक का निकाला है फ्रेंड्स, क्योंकि इंटरनेशनल तो एक से दो मैचेस ही खेले, तो वहाँ से हमें ज़्यादा अंदाज़ा यहाँ पर नहीं आता कि बंदा कैसा है। रमेश मेंडिस हो सकता है इसे कल के मैच में मौका मिल जाए। दो मैच में दो विकेट और नौ रन बनाए हैं। पार्ट टाइमिंग बैटिंग भी कर लेता है, मतलब जब जब बैटिंग आती है तो थोड़ा कुछ करके जा सकता है, और इसके दिन पे बीस से तीस रन भी बना दे, प्लस एक से दो विकेट निकाल दिया, ज़्यादा विकेट भी निकाले तो हमारे लिए तो अच्छा प्लेयर बन जाएगा। डिफरेंशियल पिक होगा, अगर खेलता है तो जील में आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। दसुन शनाका इंपॉर्टेंट प्लेयर, अट्ठाईस मैचेस में sixty one six double one run है, सिक्सटी एट का हाई स्कोर है, दस विकेट चटका है। हसरंगा के बारे में बात करूँ तो चौबीस मैचेस में पाँच सौ अठारह रन, फिफ्टी का हाई स्कोर, चौबीस ट्वेंटी नाइन का एवरेज, बाईस विकेट्स। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है ये। हेड टू हेड में तो इनका ज़्यादा अच्छा नहीं है, प्लस वेन्यू में भी ठीक ठाक है, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वर्सेस इंग्लैंड सीरीज़ में भी एक अकेला बंदा था जो कि हार्ड हिटिंग भी कर रहा था और विकेट भी निकाल रहा था कंसिस्टेंटली। लास्ट मैच में ज़रूर दो से तीन विकेट निकाला इस बंदे ने, लेकिन बैटिंग से ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहा है। इसरू उड़ाना आईपीएल में इतना खेलता है, सब जगह पे जाके खेलता है, प्लस इनके टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस देता है, फिर भी इस बंदे को बाहर रखा जा रहा है। क्यों पर क्यों रखा जा रहा है मुझे ही नहीं पता। बीस मैचेस में two twenty nine run, seventy eight का हाई स्कोर है, अठारह का विकेट्स है, प्लस बैटिंग भी करता है बंदा। सो इम्पोर्टेंट प्लेयर है।
ज़रूर आपकी टीम में रहना चाहिए। चमिका करुणारत्ने, अब अगर इसके बारे में बात करूँ तो भाई साहब ये तो बॉलर होकर इतनी ज़ोरदार बैटिंग करता है, दोनों मैच में चालीस चालीस प्लस रन बना दिए इसने। प्लस अगर विकेट भी ले लेता है चालीस रन बना के तो बहुत ज़्यादा डिफरेंशियल पिक बन जाता है और बहुत ज़्यादा अच्छा पिक बन जाता है। लोग इसे फिर भी कम लेके आते हैं, क्यों कम लेके आते हैं? क्योंकि विकेट कंसिस्टेंटली नहीं निकाल निकाल पाता है। करुणारत्ने माफ़ कीजिएगा, करुणारत्ने विकेट कंसिस्टेंटली नहीं निकाल पाता है, लेकिन रन्स निकाल रहा है अच्छे खासे। बात करते हैं इनके प्रीमियम बॉलर दुष्मंता चमीरा के बारे में, तो थर्टी वन मैचेस में थर्टी थ्री विकेट्स है, दो मैच में जीरो विकेट्स है, वेन्यू में एक मैच में तीन विकेट है। अकेला धनंजय ओवरऑल थर्टी सिक्स मैचेस में टू एट्टी थ्री रन से फिफ्टी का स्कोर है, फिफ्टी वन विकेट है। देख सकते हो आप कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है, प्लस विकेट टेकिंग में कंसिस्टेंसी लेवल भी है। हेड टू में सात मैचेस में ग्यारह विकेट है, वेन्यू में दो मैच में एक विकेट है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बारे में, तो शिखर धवन, डब्लू हसरंगा, सूर्य कुमार यादव, ये तीन एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हमारे लिए। लेकिन अगर इनके अलावा और कोई रहेगा तो पृथ्वी शॉ को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो, और एल्स देवदत्त पडिक्कल या तो ऋतुराज गायकवाड़, इन दोनों में से कोई खेलता है तो आप उन्हें भी ट्राई कर सकते हो। Risky captain vice captain option Dushmantha Chameera, Prithvi Shaw और भुवनेश्वर कुमार, ये कुछ है। सो, ऐसी कुछ था हमारा प्रीव्यू। मैं आशा करता हूँ आपको हमारा प्रीव्यू पसंद आया होगा और आपने अभी तक एक लाइक ज़रूर कर दिया होगा, नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, जिससे हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलने वाला है। फ्रेंड्स बात करते हैं अभी हमारे ड्रीम इलेवन टीम की। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो फिलहाल के लिए ऐसी कुछ हमारी टेम्प्रेरी टीम बनी है ड्रीम इलेवन की। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने फ़िलहाल के लिए ईशान को लिया, पता नहीं संजू खेलेगा ईशान खेलेगा, हो सकता है दोनों ही खेल जाए। तो यहाँ पर मनीष पांडे का मुझे लगता है बाहर चले जाएंगे और पृथ्वी शॉ बाहर जा सकते हैं, इन दोनों में से कुछ भी बाहर, कोई भी बाहर जा सकता है। सो, अगर ईशान खेलते हैं तो इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि बंदा जोरदार परफॉर्मेंस देगा तो वन हैंडेडली जिता के जाएगा। बैटिंग बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने लिया है यहाँ पर शिखर धवन को, संजू सैमसन, अविष्का फर्नांडो और पृथ्वी शॉ को। ऑलराउंडर सेक्शन से W Hasaranga, Hardik Pandya, Dhananjay D Silva. Bat bowler section से लिया भुवनेश्वर कुमार, युजवेंद्र चहल और के रंजीता को। कैप्टन से अब देख सकते हो मैंने हसरंगा को दिया है। अब देने का कारण क्या है? देने का कारण ये है कि लास्ट मैच में एक तो तीन विकेट निकाल दिए, मतलब कल के मैच में अगर एक विकेट भी निकाल दे या दो विकेट भी निकाल दे, प्लस बैटिंग तो आने ही वाली है क्योंकि यहाँ पर कोलैप्स होता ही है श्रीलंकन का बैटिंग ऑर्डर। सो बैटिंग से भी अच्छी बैटिंग तो करता ही है, एंड बैटिंग से कि अगर हमें तीस रन प्लस निकाल के दे दे तो बहुत ज़्यादा अच्छा पिक बन जाता है ये। धवन हो सकता है कल के मैच में फ्लॉप होता हुआ नज़र आ सके, कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस दिया है, सो कल के मैच में जाने के चांसेस थोड़े से नज़र आए, लेकिन स्टार्ट्स के हिसाब से जाए तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है, कैप्टन बना सकता है आप ईजी सिंपली सेफेस्ट। सो ये कुछ था हमारा प्रीव्यू एंड हमारी टेम्प्रेरी ड्रीम इलेवन की टीम। मैं आशा करता हूँ पसंद आया होगा। फाइनल टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिल जाएगी, जिसका लिंक हम लोगों ने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Friend all the best for this match and have a nice day.